Hello guys, welcome to my YouTube channel. आज मैं मकर संक्रांति में तिलकुट की रेसिपी लेके आई हूँ। ये किसान का बहुत ही बड़ा त्यौहार है, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। एक और मेरा चैनल है मेहंदी का, उस चैनल का नाम है Kavita Devi मेहंदी ऑफिशियल। उस चैनल को भी जाके सब्सक्राइब कर लीजिए। तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, जाके सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए तिलकुट बनाना स्टार्ट करते हैं।
तिलकुट बनाने के लिए मैंने 200 ग्राम मीठा लिया है और 200 ग्राम मैंने तिल लिया है। दोनों सेम क्वांटिटी में लिया है। इससे हमारे जो तिलकुट है बहुत ही खस्ता बनेंगे। तो चलिए अब हम गैस को सबसे पहले ऑन कर लेंगे। यहाँ पे मैंने नॉन स्टिक कढ़ाई चढ़ा ली है। अब हम तिल को भूनेंगे। तो मैंने तिल को डाल दिया है कढ़ाई में। इसे हम लगातार चलाते हुए भूनेंगे जिससे कि तिल जो है हमारे जलेंगे नहीं और अच्छे से भून जाएँगे। इसे हमें गोल्डन लाल होने तक ही भूनना है। गैस की फ्लेम को हमें लो टू मीडियम पे रखना है और इसे अच्छे से भूनना है। हमें तब तक भूनना है जब तक कि इसमें से खुशबू ना आने लगे। अब देखिए इसमें से खुशबू आने लगी है। हमें अभी कम से कम एक से दो मिनट और इसे भूनना है। एक से दो मिनट मैंने इसे और भून लिया है। देखिए गोल्डन लाल हो गए हैं। अब मैं गैस को बंद कर लेती हूँ और इसे ठंडा करने के लिए एक बर्तन में निकाल लेती हूँ। हम इसे एक मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। देखिए एक मिनट हो गए हैं, ये ठंडे हो गए हैं। अब हम इसे मिक्सी जार में डाल के इसे पीस लेंगे। थोड़ा हम दरदरा ही पीसेंगे और ये मैंने थोड़े से तिल बचा लिए हैं। देखिए मैंने पीस लिया है। इस तरह से हमें दरदरा पीसना है। इसे मैं ही नहीं करना है, इसी तरह से हमें रहने देना है। अब हम चाशनी बनाने के लिए फिर से गैस को ऑन कर लेंगे और कढ़ाई को चढ़ा लेंगे। यहाँ पे मैंने 50 ग्राम पानी डाला है। जो मैंने मीठा लिया था 200 ग्राम, उसे अब हम डाल लेते हैं। मीठे को हम मेल्ट कर लेते हैं। मैंने अभी गैस की फ्लेम को मीडियम पे रखा है। तो देखिए धीरे धीरे मेल्ट होने लगी है। देखिए काफ़ी अच्छे से ये मेल्ट हो गई है। गैस की फ्लेम को मैंने लो पे कर लिया है। चाशनी काफ़ी गाढ़ी हो गई है। अब हम चेक कर लेते हैं। तो कटोरी में मैंने एक पानी ले लिया है थोड़ा सा। इसमें हम चाशनी को डाल के देखेंगे, थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। देखिए इस तरह से टूट रही है, यानी कि हमारी चाशनी जो है बन के तैयार है। आधा चम्मच से थोड़ा सा कम मैं इसमें meetha soda डाल रही हूँ, जिससे कि मीठा का कलर है जो चेंज हो जाएगा और जो तिलकुट है हमारा बहुत ही खस्ता बनेंगे। इसे मैंने अच्छे से इसमें मिला लिया है और देखिए कलर जो है बहुत अच्छा दिख रहा है इसका, एकदम वाइट हो गया है ये। देख सकते हैं आप इसका कलर जो है काफ़ी चेंज हो गया है। तिल अब हम डाल देंगे जो पहले हमने बचाए हुए थे खड़े वाले, और ये जो पीस के रखा था अब हम उसे भी डाल लेते हैं। थोड़ा सा मैंने बचा लिया है, देख सकते हैं आप। तिल को अब हम मिला लेते हैं। गैस को मैंने बंद कर दिया है, जिससे कि जो चाशनी हमारी ज़्यादा कड़क ना होए।
और जो तिल बचाए हैं वो हम कूटने में यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसे हम गरम में ही तिल में डाल के कूटेंगे। ये जो मैंने तिल बचा के रखा था उसमें ही अब हम थोड़ा सा लेके हाथों में सेप देंगे तिलकुट का। तो इस तरह से मैंने हाथों से इसे डीप कर लिया है, अच्छे से तिल में इसे लपेट लेंगे पहले हम। इसे हमें इस तरह से कूटना है और गरम में ही हमें इसे बनाना है। देखिए इसका शेप जो है अच्छे से बन गया है। इस तरह से हमें किनारे से हाथों से कर लेना है। इस तरह से जल्दी जल्दी हम तिलकुट को तैयार कर लेंगे। ये देखिए मैंने एक तिलकुट बना के तैयार कर लिया है और बहुत ही सुंदर दिख रहा है। इसी तरह से हम सेम प्रोसेस से बना के तैयार करेंगे। ये मैंने खलबट्टे का कूटने वाला लिया है, आप बेलन भी ले सकते हैं। और हम इसे इसी तरह से बना के तैयार करेंगे। अगर बनाते बनाते मिश्रण ठंडा हो जाएगी तो गैस जला के मिश्रण हल्का गर्म करके फिर से बना सकते हैं। मैंने सभी तिलकुट बना के तैयार कर लिए हैं और बहुत ही अच्छे बने हैं, देख सकते हैं आप। मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो मैं एक तिलकुट आपको तोड़ के दिखा देती हूँ कि ये कितनी क्रिस्पी और खस्ता बनी है, देख सकते हैं आप। यदि मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर लें। धन्यवाद।